हमारी टीम में एक बहुत काबिल बहन है जो अपने कर्तव्य में अच्छे नतीजे हासिल करती हैं, लेकिन वो बहुत अहंकारी हैं और अपनी बातों पर अड़ जाती हैं। मैंने उनसे बात की है, लेकिन उनमें बदलाव नहीं आया है। अब मैं उनके खिलाफ पक्षपाती हो गई हूँ और मान कर चलती हूँ कि वो बदल नहीं सकती हैं। मेरे मन में उन्हें काम से हटाने का भी ख्याल आया है। मैं जानती हूँ कि ये स्थिति सही नहीं है, लेकिन मुझे नहीं मालूम मैं इसे कैसे हल करूँ।
हम्म।
मैं भी पहले इस स्थिति में रह चुकी हूँ। आखिर में मैंने परमेश्वर के वचन पढ़कर अपने आप को जाना। मुझे सही बर्ताव करने के सिद्धांतों का पता चला।
हम्म।
आइए परमेश्वर के वचन पढ़ें।
ठीक है।
हाँ ठीक है।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, कोई व्यक्ति अच्छा है या बुरा और उसके साथ कैसा बर्ताव करना चाहिए, इसके लिए लोगों के पास व्यवहार के अपने सिद्धांत होने चाहिए। उस व्यक्ति का परिणाम क्या होगा, वह परमेश्वर द्वारा दंडित किया जाएगा या फिर उसे न्याय का सामना करना होगा। यह सब देखना परमेश्वर का कार्य है, इसमें इंसान को टांग नहीं अड़ानी चाहिए। परमेश्वर तुम्हें पहल करने नहीं देगा, किसी के साथ कैसा व्यवहार करना है यह देखना परमेश्वर का कार्य है। अगर परमेश्वर ने यह फैसला नहीं किया है कि इस तरह के लोगों का परिणाम कैसा होगा, उन्हें निकाला नहीं है और दंडित नहीं किया है और ऐसे लोगों को बचाया जा रहा है, तब तुमको धैर्य रखकर प्यार से उनकी मदद करनी चाहिए। तुम्हें ऐसे लोगों के परिणाम निर्धारित करने की अपेक्षा नहीं करनी चाहिए, न ही उन पर नकेल कसने या दंडित करने के लिए मानवीय साधनों का उपयोग करना चाहिए। तुम या तो ऐसे लोगों के साथ निपट सकते हो और काट छांट कर सकते हो, या फिर तहे दिल से सहभागिता करके इनकी मदद कर सकते हो। लेकिन अगर तुम इन लोगों को दंडित करने, उनका बहिष्कार करने और उन्हें दोषी ठहराने पर विचार करते हो तो तुम मुश्किल में पड़ जाओगे। क्या ऐसा करना सत्य के अनुरूप होगा? ऐसे ख्याल अत्यधिक आवेशपूर्ण होने से आएँगे। ऐसे विचार शैतान से आते हैं और मनुष्य के आक्रोश के साथ ही मानवीय ईर्ष्या से उत्पन्न होते हैं। ऐसा आचरण सत्य के अनुरूप नहीं है। ऐसा करने से तुम्हें दंड मिल सकता है। यह परमेश्वर की इच्छा के अनुरूप नहीं है। आमीन।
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 कुछ साल पहले मैं कलीसिया की अगुआ का कर्तव्य निभा रही थी। कलीसिया में एक भाई थे जिनका नाम चेन था। वो काफी काबिल थे। उनका स्वभाव बहुत घमंडी था और वो दूसरों को दबाया करते थे। उन्हें दिखावा करना बहुत पसंद था, तो मैं उनके प्रति पक्षपाती होने लगी और अलग राय बनाने लगी। एक दिन भाई चेन मेरे पास आए और कहा कि वो नए विश्वासियों का सिंचन करना चाहते हैं। उन्हें विश्वासी बने बहुत समय नहीं हुआ था और सत्य के बारे में उनकी समझ बहुत उथली थी, तो मैंने उन्हें मना कर दिया। ये देखकर कि मैं अपनी सहमति नहीं देने वाली हूँ, वो कहने लगे, मैं इतना योग्य हूँ तो मुझे सिंचन का काम क्यों नहीं मिल सकता? अगर मैं ऐसा नहीं करूँगा तो मेरा हुनर बेकार हो जाएगा। मुझे यह सुनकर अच्छा नहीं लगा और मैंने सोचा, तुम्हें लगता है कि सिंचन का काम बहुत आसान है और क्या तुम सत्य को समझे बिना सिर्फ अपने गुणों और काबिलियत का इस्तेमाल करके ये काम ठीक से कर पाओगे? ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है। मैंने भाई चेन के अनुरोध को नामंजूर कर दिया।
और बाकी भाई बहनों से कहा कि वो बहुत अहंकारी हैं और बताया कि उनकी भ्रष्टता किस तरह नजर आती है। और उनमें से कुछ लोग मेरी बात से सहमत भी हुए। दो हफ्तों बाद कलीसिया ने कुछ ऐसा इंतजाम किया ताकि हम भविष्य की सभाओं में कलीसिया की फिल्में देखें और सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचनों को पढ़ सकें। ये फिल्में सत्य पर सहभागिता और परमेश्वर की गवाही देती हैं, इसलिए इन्हें देखने से हमें सत्य को समझने में मदद मिलती है। अगली सभा में भाई चेन ने कहा, यह बहुत अच्छी योजना है। कुछ अगुआ और सहकर्मी सभाओं में सिर्फ मामूली बातें साझा करते हैं, इसलिए फिल्में देखना बेहतर होगा। शुरू में मुझे अपने कर्तव्य को निभाने में बहुत मुश्किल होती थी क्योंकि मुझे सत्य की समझ नहीं थी। फिर मैंने प्रार्थना की और परमेश्वर के वचनों को पढ़ना शुरू किया और कलीसिया की इन फिल्मों ने भी मेरी बहुत मदद की। मुझे कुछ सत्य इन फिल्मों से समझ आए। अब मैं अपने काम में काफ़ी कुशल हूँ और मुझे सिद्धांतों की बुनियादी समझ भी है। मैं अपने काम में काफ़ी कुछ हासिल कर पाती हूँ। मुझे उनकी सहभागिता असंगत और अस्वीकार्य लगी। मैंने सोचा, तुम दिखावा करने का कोई भी मौका अपने हाथ से नहीं जाने देते, क्यों? तुम कितने अहंकारी हो। और बाद में हमने अगली सभा के लिए कुछ मुद्दे सामने रखने पर विचार किया और भाई चेन उनमें से तीन पर संगति के लिए कूद पड़े। उन्होंने बाकी मुद्दों पर सहभागिता करने का जिम्मा भी दूसरों को सौंप दिया। सभा की मेजबानी का काम मैं एक समूह अगुआ को सौंपने ही वाली थी कि भाई चेन ने उनसे संदेह भरे लहजे में पूछा, क्या आप इसे कर पाएंगे? वो ऐसे बात कर रहे थे जैसे उनके अलावा कोई दूसरा इंसान सभा की मेजबानी नहीं कर सकता। यह सुनकर मुझे बहुत गुस्सा आया। मैं सोचने लगी, तुम कितने खुदगर्ज हो। तुम बस इसलिए दिखावा कर रहे हो ताकि बाकी लोग तुम्हारी इज्जत करें। अगर तुम्हें यही चाहिए तो तुम भूल जाओ। फिर मैंने हर चीज़ का इंतज़ाम ऐसा किया ताकि वो सभा की मेज़बानी ना कर पाए। उस दौरान मैं जब भी भाई चेन के बर्ताव के बारे में सोचती तो मुझे उनसे नफरत होने लगती, खास तौर पर इसलिए क्योंकि मैंने एक दो बार उनके अहंकारी बर्ताव के बारे में उनसे बात की थी, लेकिन वो फिर भी नहीं बदले। मुझे लगता था कि उनका अहंकार हर हद पार कर चुका है। फिर मैंने अपने मन में बैठा लिया कि वो बदल नहीं सकते और उन जैसा अहंकारी इंसान किसी भी काम के लिए सही नहीं है। मैंने सोचा कि मैं बस उन्हें बदल देती हूँ। सभा खत्म होने के बाद मैंने अपनी स्थिति और बर्ताव के बारे में सोचा तो मुझे थोड़ा बुरा लगा। मुझे लगा मैं भाई चेन के साथ कुछ ज़्यादा ही निष्ठुर हो रही हूँ। तो मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की, हे परमेश्वर, मैं जानती हूँ मेरी स्थिति गलत है, लेकिन मुझे नहीं मालूम मेरी समस्या क्या है या मुझे सत्य के किन सिद्धांतों में प्रवेश करना चाहिए। मुझे प्रबुद्ध करो और रास्ता दिखाओ। अगले दिन धार्मिक कार्यों के दौरान मैंने परमेश्वर के इन वचनों को पढ़ा।
तुम्हें परमेश्वर के परिवार के लोगों के साथ किस सिद्धांत के अनुसार व्यवहार करना चाहिए? हर एक भाई बहन के साथ निष्पक्ष व्यवहार करना चाहिए। तुम उनके साथ निष्पक्ष व्यवहार कैसे करोगे? हर किसी में छोटे मोटे दोष और कमियां होती है, साथ ही उनमें कुछ विलक्षणताएं भी होती हैं। सभी लोगों में दम, कमजोरी और ऐसी बातें होती हैं जिनकी उनमें कमी होती है। तुम प्रेमी हृदय से उनकी मदद करो, सहनशील बनो, धैर्य रखो, कटु ना बनो, छोटी छोटी बातों को बड़ा ना बनाओ। जो कम उम्र हैं या कुछ ही समय पहले विश्वासी बने हैं या जिन्होंने हाल में कर्तव्य निभाना शुरू किया है और उनके कुछ खास अनुरोध हैं, अगर इन बातों को तुम उनके खिलाफ इस्तेमाल करते हो तो ये कटु होना है। झूठे अगुआओं और मसीह विरोधियों की दुष्टता को तुम अनदेखा कर देते हो, लेकिन अपने भाई बहनों की छोटी सी कमी और भूल के कारण तुम उनकी मदद नहीं करते, बखेड़ा खड़ा करते हो, पीठ पीछे आलोचना करते हो, जिससे दूसरे भी उनका विरोध करते, बहिष्कृत, निष्कासित करते हैं। यह किस तरह का व्यवहार है? यह तो बस अपनी पसंद के अनुसार काम करना और निष्पक्ष व्यवहार न कर पाना है। यह एक भ्रष्ट शैतानी स्वभाव को दर्शाता है। यह एक उल्लंघन है। जब लोग कोई काम करते हैं तो परमेश्वर उन्हें देख रहा होता है। तुम जो भी करते हो और जैसा भी सोचते हो वह सब दिखता है। आमीन।
आमीन।
परमेश्वर के वचनों ने मुझे अपनी स्थिति दिखा दी और मुझे शर्म आने लगी। मुझे समझ आया कि मैं अपने भ्रष्ट स्वभाव की नज़र से भाई चेन को देख रही थी। मैं उस समय के बारे में सोचने लगी जब मैं उनसे पहली बार मिली थी। उनकी बातों और कामों में उनका अहंकार नजर आता था। मुझे लगता था कि वो कम उम्र और गुस्ताख हैं और अपने आप को जानते नहीं हैं। जब भी उनकी बात होती थी तो मुझे सिर्फ उनकी गलतियों का ख्याल आता था। मैं उनकी भ्रष्टता की अभिव्यक्तियों को पकड़कर बैठ गई। मैंने फैसला कर लिया कि वो हद से ज़्यादा ही अहंकारी हैं और उनके जैसे लोग कभी भी बदल नहीं सकते। मैं कभी भी उनके साथ निष्पक्षता से बर्ताव नहीं कर पाई। उनकी व्यक्त की गई हर राय का मैं विरोध करती और उनसे मैं अपना मुंह मोड़ लेती। मैंने दूसरों के सामने उनकी आलोचना की, उन्हें नीचा दिखाया, उनके बारे में अपने पूर्वाग्रहों को फैलाया और कोशिश की कि मेरे साथ बाकी लोग भी उन्हें बाहर करें, उनका बहिष्कार करें। मैं उन्हें उनके काम से भी हटा देना चाहती थी। क्या मैं अगुआ के अपने पद का इस्तेमाल उन्हें दबाने और नीचा दिखाने के लिए नहीं कर रही थी? मैं अपनी राय और सोच को सच मानने लगी, उन्हें दूसरों के बारे में राय बनाने का मानदंड मानने लगी। मानो मुझे एक ही झलक में किसी इंसान के बारे में सब कुछ और उसका सार पता चल जाता है। मैं बहुत अहंकारी और दंभी थी। शैतान ने मुझे गहराई तक भ्रष्ट कर दिया था। मैं बिना सत्य के सिद्धांतों के जी रही थी। ज्यादातर मेरी राय बेतुकी होती थी। मैं मनमाने तरीके से लोगों की आलोचना करती थी। मुझमें बिल्कुल समझ नहीं थी। मुझे परमेश्वर के प्रति बिल्कुल भी श्रद्धा नहीं थी। मैं भाई बहनों के साथ जैसा चाहे वैसा बर्ताव करती थी। एक शैतानी प्रकृति के साथ जी रही थी। मैं परमेश्वर के नफरत के लायक और घिनौनी थी। ये सोचकर मैं खुद को कसूरवार मानने लगी। फिर मैंने परमेश्वर के वचनों में लोगों के साथ निष्पक्ष बर्ताव करने के सिद्धांतों की तलाश की। मुझे वचनों के दो अंश मिले।
बहन, मैं पढ़कर सुनाऊं?
बिल्कुल।
तुम्हें दूसरों के साथ कैसे व्यवहार करना चाहिए, यह परमेश्वर के वचनों में साफ तौर पर दिखाया और बताया गया है। परमेश्वर मनुष्यों के साथ जिस रवैये से व्यवहार करता है, वही रवैया लोगों को एक दूसरे के साथ अपनाना चाहिए। परमेश्वर हर एक व्यक्ति के साथ कैसा व्यवहार करता है? कुछ लोग अपरिपक्व अवस्था वाले या कम उम्र के होते हैं या उन्होंने सिर्फ कुछ समय के लिए परमेश्वर में विश्वास किया होता है। कुछ लोगों की प्रकृति और सार बुरे या दुर्भावनापूर्ण नहीं होते हैं। वे लोग कुछ हद तक अज्ञानी होते हैं या उनमें क्षमता की कमी होती है या वे लोग समाज के द्वारा बहुत अधिक संदूषित किए गए हैं। उन लोगों ने सत्य की वास्तविकता में प्रवेश नहीं किया है। उनके लिए कुछ मूर्खतापूर्ण और नादानी वाले काम करने से खुद को रोक पाना मुश्किल है। हालाँकि परमेश्वर के परिप्रेक्ष्य से ऐसी बातें महत्वपूर्ण नहीं हैं, वह सिर्फ लोगों के दिलों को देखता है। अगर वे सत्य की वास्तविकता में प्रवेश करने के लिए कृत संकल्प हैं, तो वे सही दिशा में आगे बढ़ रहे हैं और यही उनका उद्देश्य है। फिर परमेश्वर उन्हें देख रहा है, उनकी प्रतीक्षा कर रहा है। परमेश्वर उन्हें वह समय और अवसर दे रहा है जो उन्हें प्रवेश करने की अनुमति देता है। ऐसा नहीं है कि परमेश्वर उन्हें एक झटके से गिरा देता है या सिर बाहर निकालते ही उन्हें मारने लगता है। परमेश्वर ने कभी भी लोगों के साथ ऐसा व्यवहार नहीं किया है। इसे देखते हुए अगर लोग एक दूसरे के साथ इस तरह का व्यवहार करते हैं तो क्या यह उनके भ्रष्ट स्वभाव को नहीं दर्शाता है? यह निश्चित तौर पर उनका भ्रष्ट स्वभाव है। तुम्हें ये देखना होगा कि परमेश्वर अज्ञानी और मूर्ख लोगों के साथ कैसा व्यवहार करता है। वह अपरिपक्व अवस्था वाले लोगों के साथ कैसे पेश आता है। वह मनुष्य के भ्रष्ट स्वभाव के सामान्य प्रकटीकरण से कैसे पेश आता है और वह दुर्भावनापूर्ण लोगों के साथ किस तरह का व्यवहार करता है। परमेश्वर के पास लोगों के साथ व्यवहार करने और विभिन्न लोगों की परिस्थितियों को प्रबंधित करने के कई तरीके हैं। तुम्हें इन चीजों के सत्य को समझना होगा। एक बार जब तुम इन सत्यों को समझ जाओगे, तब तुम उन्हें अनुभव करने का तरीका जान जाओगे।
हो सकता है तुम किसी के व्यक्तित्व के साथ तालमेल नहीं बिठा पाओ और तुम उसे नापसंद भी कर सकते हो, लेकिन जब तुम उसके साथ मिलकर काम करते हो तो तुम निष्पक्ष रहते हो और अपना कर्तव्य निभाने में भड़ास नहीं निकालते, कर्तव्य का त्याग नहीं करते या परमेश्वर के परिवार के हितों पर अपनी चिढ़ नहीं दिखाते। तुम सिद्धांत के अनुसार चीजें कर सकते हो क्योंकि तुम परमेश्वर के प्रति बुनियादी श्रद्धा रखते हो। अगर तुम्हारे पास इससे थोड़ा अधिक है तो जब तुम देखते हो कि किसी व्यक्ति में कोई दोष या कमजोरी है, भले ही उसने तुम्हें नाराज किया हो या तुम्हारे हितों को नुकसान पहुंचाया हो, फिर भी तुम्हारे भीतर उसकी मदद करने की इच्छा होती है। ऐसा करना और भी बेहतर होगा। मतलब कि तुम एक ऐसे व्यक्ति हो जिसमें इंसानियत, सत्य की वास्तविकता और परमेश्वर के प्रति श्रद्धा है। आमीन।
आमीन।
अच्छे बर्ताव के सिद्धांतों और तरीकों के साथ ही लोगों की तरफ उसके रवैये के बारे में परमेश्वर के वचन बिल्कुल स्पष्ट हैं। मसीह विरोधियों और बुरे लोगों की तरफ उसका रवैया नफरत, अभिशाप और सजा का है। जहां तक उन लोगों का सवाल है जिनका आध्यात्मिक कद छोटा है, काबिलियत कम है, जिनमें कई भ्रष्ट स्वभाव और खामियां हैं, जब तक वो परमेश्वर में विश्वास रखते हैं, सत्य को खोजने की इच्छा रख स्वीकार कर सकते हैं, तब तक उनकी तरफ परमेश्वर का रवैया स्नेह, दया और उद्धार का रहेगा।
सही कहा।
हर इंसान की तरफ परमेश्वर के रवैये की बुनियाद उसके सिद्धांत हैं और वो चाहता है कि हम भी इन्हीं सिद्धांतों के अनुसार बर्ताव करें। जो लोग सच में परमेश्वर के विश्वासी हैं, उनकी तरफ हमें सहनशील और क्षमाशील होना चाहिए। हमें उनकी प्रेम से मदद करनी चाहिए, उन्हें बदलने का मौका देना चाहिए। हम दूसरों को सिर्फ इसलिए नीचा नहीं दिखा सकते क्योंकि वो किसी तरह की भ्रष्टता दिखाते हैं। परमेश्वर की ये इच्छा नहीं है।
अब भाई चेन को ही लीजिए, वो काबिल थे और अपने काम में जिम्मेदार थे। वो सत्य की खोज में मेहनत करने के लिए तैयार भी थे। वो एक नए विश्वासी थे, उनका अनुभव उथला था और वो बहुत अहंकारी भी थे। मुझे सत्य के सिद्धांतों के मुताबिक बर्ताव करना चाहिए था और प्रेम से सहभागिता कर उनकी मदद करनी चाहिए थी।
हम्म। हम्म।
मैं उनकी मदद तो नहीं कर रही थी, उनके गुणों को भी देखने से इनकार कर रही थी। मैंने उनकी आलोचना की, काम में शामिल नहीं किया। उनकी कमियां देख मैं चाहती थी कि वो चले जाएं। मेरी प्रकृति कितनी दुष्ट थी। मैं सोचने लगी कि अगुआ की भूमिका में मैं कैसी हूँ। मैं हमेशा खुद को दूसरों से बेहतर मानती हूँ, बस अपनी बात मनवाना चाहती हूँ। हर चीज़ मर्जी से करती हूँ, दूसरों की राय नहीं सुनती हूँ। नतीजतन मैं कुछ ऐसा कर रही थी जो कलीसिया के काम के लिए रुकावट था। फिर भी परमेश्वर ने मुझे नहीं हटाया। अपने वचनों की मदद से मेरा न्याय किया, मुझे अनुशासित कर मेरा निपटान किया ताकि मैं खुद पर विचार कर सकूं। ऐसा करके उसने मुझे पश्चाताप करने और बदलने में मदद की। मुझे समझ आया कि परमेश्वर कभी भी हमें इसलिए नहीं छोड़ सकता क्योंकि हम अपनी भ्रष्टता दिखाते हैं, बल्कि वह हमें बचाने के लिए सब कुछ करता है। परमेश्वर का दिल कितना अच्छा है।
हम्म सही बात है हाँ।
हाँ, सच में।
जब मैंने अपने बर्ताव पर विचार किया और जिस तरह से मैं भाई चेन से पेश आई, तो मुझे इतनी शर्म आई कि मैं चाहती थी कि मैं ज़मीन में धंस जाऊं। फिर मैंने परमेश्वर के ये वचन पढ़े, कोई व्यक्ति अच्छा है या बुरा और उसके साथ कैसा बर्ताव करना चाहिए, इसके लिए लोगों के पास व्यवहार के अपने सिद्धांत होने चाहिए। हालांकि उस व्यक्ति का परिणाम क्या होगा, वह परमेश्वर द्वारा दंडित किया जाएगा या फिर उसे न्याय और ताड़ना का सामना करना होगा, यह देखना परमेश्वर का कार्य है। इसमें इंसान को टांग नहीं अड़ानी चाहिए। परमेश्वर तुम्हें अपनी ओर से पहल करने नहीं देगा। उस व्यक्ति के साथ कैसा व्यवहार हो, यह देखना परमेश्वर का कार्य है। अगर उसने फैसला नहीं किया है कि ऐसे लोगों का परिणाम क्या होगा, उन्हें निकालकर उन्हें दंडित नहीं किया है और ऐसे लोगों को बचाया जा रहा है, तब तुमको धैर्य रखकर प्यार से उनकी मदद करनी चाहिए। तुम्हें ऐसे लोगों के परिणाम निर्धारित करने की अपेक्षा नहीं करनी चाहिए, न ही नकेल कसने या दंडित करने के लिए मानवीय साधनों का उपयोग करना चाहिए। तुम या तो ऐसे लोगों के साथ निपट सकते हो और काट छांट कर सकते हो, या फिर तहे दिल से सहभागिता करके इनकी मदद कर सकते हो। लेकिन अगर तुम इन लोगों को दंडित करने, उनका बहिष्कार करने और उन्हें दोषी ठहराने पर विचार करते हो, तो तुम मुश्किल में पड़ जाओगे। क्या ऐसा करना सत्य के अनुरूप होगा? ऐसे ख्याल अत्यधिक आवेशपूर्ण होने से आएंगे। ऐसे विचार शैतान से आते हैं और मनुष्य के आक्रोश के साथ ही मानवीय ईर्ष्या से उत्पन्न होते हैं। ऐसा आचरण सत्य के अनुरूप नहीं है। ऐसा करने से तुम्हें दंड मिल सकता है। यह परमेश्वर की इच्छा के अनुरूप नहीं है। आमीन।
आमीन।
परमेश्वर के वचनों ने मुझे सिखाया कि दूसरों के साथ सिद्धांतों के अनुसार बर्ताव करना चाहिए। मैं कल्पनाओं की बुनियाद पर दूसरों को खास श्रेणी में नहीं रख सकती या उनके उल्लंघनों पर ध्यान रखकर उन्हें अपराधी नहीं ठहरा सकती।
हम्म। हम्म।
हम्म
मुझे उनकी प्रकृति की बुनियाद पर बर्ताव करना चाहिए। उनकी अलग अलग स्थितियों और खामियों के मुताबिक व्यवहारिक मदद देनी चाहिए। दूसरे की स्थिति के आधार पर सत्य की वास्तविकता वाले इंसान को पता होता है कि उसे कब सब्र से काम लेना चाहिए और कब मदद करनी चाहिए, कब कठोरता से काट छांट और निपटान करना चाहिए और कब उसकी निंदा करनी चाहिए। ऐसे लोग सिद्धांतों पर काम करते हैं।
हाँ।
हम्म हम्म।
वो अपनी मर्जी से किसी को रोकते नहीं हैं।
या अगर कोई भाई बहन भ्रष्टता दिखाता है तो उसे अपना दुश्मन नहीं मानते हैं। लेकिन मैं भाई चेन के साथ कैसा बर्ताव कर रही थी? जब मैंने उन्हें अपना अहंकारी स्वभाव दिखाते हुए देखा तो मैंने इस बारे में थोड़ा सा इशारा कर दिया। और जब उसका असर नहीं हुआ तो मैंने उन्हें नज़रअंदाज कर दिया, उनकी आलोचना कर अपराधी ठहरा दिया और पीठ पीछे उनकी बुराई की। मुझमें ना तो सहनशीलता थी और ना ही सब्र। इसे स्नेही दिल से मदद करना नहीं कह सकते हैं।
सही।
इस इच्छा से कि मैं सत्य का अभ्यास कर पाऊँ और एक स्नेही दिल से भाई चेन की मदद कर पाऊँ, मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की और पश्चाताप किया।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।
फिर मैं भाई चेन के पास गई और उनके साथ परमेश्वर के वचनों के कुछ अंशों पर सहभागिता की और उन्हें उनकी खामियाँ बताई। उन्हें अपना अहंकारी स्वभाव समझ आने लगा और वो ये भी समझ गए कि इसे ठीक न करने के क्या खतरे हैं। उन्होंने कहा कि मेरी सहभागिता और चेतावनी बहुत मददगार थी। अब वो अपने भ्रष्ट स्वभाव को ठीक करने के लिए आत्मचिंतन करना और सत्य की खोज करना चाहेंगे।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।
जब उन्होंने ऐसा कहा तो मेरा दिल खुशी से भर आया, लेकिन मुझे बुरा भी लगा। मैं सोच रही थी कि वो नहीं बदल सकते, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं था। मैं ही थी जो अपना काम ठीक से नहीं कर रही थी। मैंने वाकई स्नेही दिल से उनकी मदद करने की कोशिश नहीं की, बल्कि उनकी भ्रष्टता और खामियाँ मेरे मन में बस गई। मैं उनकी आलोचना करने लगी, उन्हें नज़रअंदाज करने लगी। मैं बहुत अहंकारी थी, मुझमें बिल्कुल भी इंसानियत नहीं थी। बाद में एक सभा के दौरान मैंने एक उच्च भ्राता का धर्मोपदेश सुना। सारी भ्रष्ट मानव जाति का स्वभाव अहंकारी है। यहाँ तक कि जो सत्य से प्रेम करते हैं और जो पूर्ण होने की कोशिश में है, उनका स्वभाव भी अहंकारी और पाखंडी है। लेकिन इससे उनके उद्धार हासिल करने की क्षमता पर असर नहीं पड़ता है। अगर इंसान सत्य को और काट छाट और निपटान को स्वीकार कर सकता है और किसी भी तरह के हालात में सत्य के सामने झुक सकता है, तो वो उद्धार हासिल करने और पूर्ण किए जाने के बिल्कुल काबिल है। सच तो यह है कि योग्य और दृढ़ संकल्प वाले इंसानों में से कोई भी ऐसा नहीं जो अहंकारी नहीं है। यह सच है। परमेश्वर के चुने हुए लोगों को दूसरों के साथ ठीक से पेश आना चाहिए। सिर्फ इसलिए कि कोई इंसान बहुत अहंकारी और पाखंडी है, यह नहीं मानना चाहिए कि वह अच्छा नहीं है, उसे बचाया और सुधारा नहीं जा सकता, कि वो अच्छा इंसान नहीं और उसे बचाया नहीं जा सकता। इस मुद्दे पर हमें परमेश्वर की इच्छा को समझना चाहिए। ऐसा कोई भी इंसान नहीं जो काबिल हो, दृढ़ संकल्प वाला हो और जो बिल्कुल भी अहंकारी या पाखंडी ना हो। अगर कोई ऐसा है तो ज़रूर वो एक स्वांग रच रहा है या झूठा दिखावा कर रहा है। हमें जानना चाहिए कि पूरी भ्रष्ट मानव जाति की प्रकृति अहंकारी और दंभी है और इस बात को झुटलाया नहीं जा सकता।
हाँ।
हम्म हम्म।
इससे मुझे ये समझने में मदद मिली कि अहंकारी स्वभाव वाले लोगों के साथ कैसे पेश आना चाहिए।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि वो बदल नहीं सकते। बड़ी बात यह है कि क्या वो सत्य की खोज कर सकते हैं, उसे स्वीकार कर सकते हैं? अगर वो सत्य को स्वीकार कर परमेश्वर के न्याय, ताड़ना, काट-छाट और निपटान को स्वीकार कर सकते हैं, तो कोई वजह नहीं कि वो परमेश्वर द्वारा बदले और पूर्ण नहीं किए जा सकते।
हाँ हाँ।
बिल्कुल सच।
भाई चेन को विश्वासी बने ज्यादा समय नहीं हुआ था, इसलिए उन्होंने न्याय और ताड़ना का अधिक अनुभव नहीं किया था। उनका ज्यादा अहंकारी होना स्वाभाविक था।
हाँ।
हम्म।
लेकिन जब मैंने उनका ये स्वभाव सामने आते देखा तो मैं उनकी बुराई करने लगी, उन्हें बाहर कर दिया और चाहती थी कि उन्हें काम से हटा दिया जाए। मैं तो उनसे भी ज़्यादा अहंकारी थी। मैं सोचती थी कि अगर मैं सत्य की खोज करती रहूँगी तो मेरा अहंकारी स्वभाव बदल जाएगा। तो मैंने ऐसा फैसला क्यों कर लिया कि भाई चेन नहीं बदल सकते? मैं अपने आप से ज़्यादा उम्मीद नहीं करती थी, तो भाई चेन से इतनी उम्मीद क्यों कर रही थी? किसी के साथ ऐसा बर्ताव बिल्कुल भी सही नहीं है। सच तो ये है कि जिन लोगों में अच्छे गुण, खूबियाँ और काबिलियत होती है, वो काफ़ी अहंकारी होते हैं। चूँकि वो काबिल होते हैं, उन्हें सत्य की समझ होती है और वो काम में अच्छे नतीजे हासिल करते हैं। जब ऐसे लोग सत्य को समझकर सिद्धांत के अनुसार काम करते हैं तो इससे परमेश्वर के घर को काफ़ी फ़ायदा होता है।
हम्म
भाई चेन मेहनती और एक काबिल इंसान थे, तो मुझे स्नेह के साथ उनकी मदद करनी चाहिए और उनके साथ ज़्यादा सहभागिता करनी चाहिए।
हम्म।
सिर्फ यही चीज़ परमेश्वर की इच्छा के मुताबिक होगी।
हम्म।
इस अनुभव से मैं समझ पाई कि सत्य के बिना अपने शैतानी स्वभाव के अनुसार लोगों के साथ बर्ताव करने से भाई बहनों को सिर्फ नुकसान हो सकता है। इससे उनके जीवन प्रवेश में और कलीसिया के काम में देरी होती है। यह एक अपराध है और दुष्टता है। सत्य के सिद्धांत के मुताबिक लोगों के साथ बर्ताव करना कितना जरूरी है।
हम्म।
परमेश्वर के वचनों के मार्गदर्शन से ही मुझे ये समझ हासिल हुई है। परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद। हाँ, परमेश्वर का धन्यवाद। आपकी सहभागिता ने मुझे रास्ता दिखाया है। मैं समझ गई कि अपनी टीम की उन बहन के साथ कैसे पेश आना है। परमेश्वर का अब मुझे पता है लोगों के साथ सही बर्ताव कैसे किया जाना चाहिए।
परमेश्वर का धन्यवाद।